हेलो फ्रेंड्स, Renu Ki Rasoi में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ Sweet Corn Dosa की रेसिपी और उसके साथ में खाने के लिए एक मज़ेदार सा चटनी भी बनाएंगे। तो वीडियो पूरा देखिएगा। अगर रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर से ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे ले लेंगे हाफ कप स्वीट कॉर्न और ये फ्रोजन वाला स्वीट कॉर्न है, बिना बॉईल किए लेना है। और मेजरमेंट के लिए आप कोई भी कटोरी वगैरह सेट कर लीजिए, जिससे स्वीट कॉर्न ले रहे हो उसी से बाकी के चीज़ें भी लेना है। चलिए इसी कप से हमें सूजी को भी ले लेना है। अगर एक कप स्वीट कॉर्न है तो वन एंड हाफ कप हमें सूजी चाहिए। जिस कटोरी ग्लास से आप नाप रहे हो उसी से सूजी और स्वीट कॉर्न दोनों को मेजर कीजिए, तभी परफेक्ट डोसा बनके तैयार होगा। इसके बाद इसमें डाल देते हैं ग्रीन चिली। अगर आपके पास फ्रेश वाला रेड चिली है तो वो भी डाल सकते हो। इसके बाद इसमें डालेंगे एक से डेढ़ इंच अदरक का टुकड़ा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसमें। और वन फोर्थ कप दही डाल देंगे। यहाँ पे थोड़ा खट्टा दही का इस्तेमाल कीजिएगा तो अच्छा टेस्ट आएगा। और हाफ टी स्पून इतना नमक डाल देंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए। और वन फोर्थ कप इतना पानी डाल देंगे। पानी एक साथ में नहीं डालना है, पहले अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर ज़रूरत लगेगा तो और पानी डाल देंगे। तो यहाँ पे ये थोड़ा सा ड्राई लग रहा है, इसमें एक से दो चम्मच इतना पानी और डाल देंगे। ध्यान रहे एक साथ में पानी नहीं डालना है। पानी डालने के बाद एक बार और अच्छे से मिक्स करेंगे। दस मिनट के लिए इसे रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। जब तक सूजी रेस्ट कर रहा है, इसके साथ खाने के लिए एक मज़ेदार सा चटनी बनाएंगे। उसके लिए यहाँ पे ले लेंगे वन फोर्थ कप रोस्टेड मूंगफली, वन फोर्थ कप रोस्टेड चना दाल। चना दाल डालने के बाद इसमें डालेंगे लहसुन, तो पाँच से छः कली लहसुन डालेंगे। लहसुन का क्वांटिटी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हो। थोड़ा सा इसमें डालेंगे अदरक, ज़रूर डालें, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। टेस्ट के अकॉर्डिंग हरी मिर्च ले लेंगे जितना आपको स्पाइसी खाना है। इसके बाद इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून इतना नमक। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले। हाफ टी स्पून डाल देंगे जीरा, वन फोर्थ कप डालेंगे दही। चटनी में जो दही डल रहा है ये फ्रेश दही का इस्तेमाल करना है, खट्टा वाला दही नहीं डालें, नहीं तो अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। अब बहुत थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे, एक साथ में पानी नहीं डालना है। एक साथ में पानी डाल दोगे तो चटनी पतला हो जाएगा, जो कि डोसा के साथ में अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। तो ये हमारा जो मज़ेदार सा चटनी बनके तैयार हो गया फ्रेंड्स। चलिए अब इसके लिए एक मज़ेदार सा तड़का बना लेते हैं। तो यहाँ पे ले लेंगे एक बड़ा चम्मच रिफाइंड, आधा छोटा चम्मच इसमें डाल देंगे सरसों और एक सूखा लाल मिर्च डाल देंगे इस तरह से तोड़ करके। थोड़ा सा कड़ी पत्ता डालेंगे चार से पाँच। जब सरसों क्रैकर हो जाएगा इसके बाद इसमें डालेंगे एक से दो चुटकी इतना हल्दी। इस चटनी में हल्दी का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है, एक बार ज़रूर ट्राई करें आप लोग। तो ये हमारा तड़का बनके तैयार हो गया। अब चटनी में डाल देते हैं। तड़का डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारा बिना नारियल का चटनी बनके तैयार है फ्रेंड्स। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और इस डोसा के साथ में तो बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। आइए देखिए सूजी भी बहुत ही अच्छे से फूल चुका है। अब इसे एक मिक्सचर जार में डाल देते हैं।
और दो से तीन चम्मच इतना पानी डालेंगे और स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। तो ये देखिए हमारा जो सूजी और स्वीट कॉर्न का पेस्ट बनके तैयार हो गया। ध्यान रहे पानी एक साथ में बहुत ज़्यादा नहीं डालना, आप इसका कंसिस्टेंसी देख पा रहे होगे। इसी तरह से हमें रखना है। अगर इसका बैटर जो है पतला हो जाएगा तो अच्छा डोसा नहीं बनेगा। अब इसमें डालेंगे खाने का सोडा, तो सिर्फ एक से दो चुटकी इतना डालना, बहुत ज़्यादा नहीं डालना। और सोडा डाल करके पहले से नहीं रखना, जिस समय आपको डोसा बनाना हो उसी समय आप सोडा को मिक्स कीजिए। सोडा डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे लेंगे एक तवा। तवा को पहले अच्छे से गर्म कर लेंगे और इस तरह से थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे, बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं लगाना। और गीला कपड़ा से एक बार अच्छे से पोंछ लेंगे। ऑयल के ऊपर डोसा बैटर नहीं डालना, नहीं तो अच्छा नहीं बनेगा। और एक से दो चम्मच इतना डालेंगे और हल्के हाथों से हमें इस तरह से अच्छे से फैला लेना है। तवा को पहले अच्छे से गर्म कीजिए, उसके बाद बैटर डालने के बाद मीडियम फ्लेम में कर दीजिए, तब अच्छा क्रिस्पी डोसा बनेगा। इसके ऊपर से थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे। अगर आपको ऑयल नहीं खाना है तो बिना ऑयल का भी ये डोसा बहुत ही अच्छा बन करके तैयार हो जाता है। जब अच्छे से इस तरह से सिक जाएगा, उसके ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा शिमला मिर्च, टमाटर और हरा धनिया। यहाँ पे अगर आपके पास तीनों कलर का शिमला मिर्च है ज़रूर डालें, बहुत ही अच्छा लगता है देखने में। यहाँ मैं छोटे छोटे पीस में कर करके गाजर डाली हुई हूँ और टमाटर का पल्प निकाल करके डालना है। बस ध्यान रखने वाली बात यह है कि इसे हाई फ्लेम में नहीं सेकना है, नहीं तो क्रिस्पी नहीं होगा। इसे लो फ्लेम या फिर मीडियम फ्लेम में करके सेकिए तो बहुत ही अच्छा क्रिस्पी बनके तैयार हो जाता है। और इस डोसा को आप लोहे के तवा में भी आसानी से बना सकते हो। और इसमें कोई ज़रूरी नहीं है कि शिमला मिर्च वगैरह डालना ही है, बिना शिमला मिर्च का भी बना सकते हो। और दूसरा डोसा डालने से पहले एक बार और गीला कपड़ा से पोंछ लीजिए, उसके बाद आप इसमें बैटर को डाल करके इस तरह से फैलाइए। बहुत ही आसान है इसे बनाना फ्रेंड्स, बहुत ही आसानी से बन जाता है, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है। तो ये हमारा स्वीट कॉर्न का डोसा बन करके तैयार हो गया और इस चटनी के साथ में इसका कॉम्बिनेशन तो बहुत ही अच्छा लगता है फ्रेंड्स। आप लोग इसे ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आगे इसी तरह से अच्छी अच्छी रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ में बेल आइकन को ज़रूर से क्लिक कीजिएगा मेरी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी सी रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू.